तो आरसीपी सर को पार्टी से हटाया तो नहीं गया है या उन्होंने रिजाइन तो नहीं किया है, वो इकलौते कैबिनेट मिनिस्टर हैं जो केंद्र में हैं। तो ये तो गर्व होना चाहिए पार्टी को कि ये भी दिमाग नहीं हाँ नहीं ठीक है, हाँ ठीक है, तो ये मैच्योरिटी नहीं है।
प्रदेश नेतृत्व ने किया है, जिसने भी किया है, क्यों कह रही हैं? प्रदेश नेतृत्व ने फैसला लिया है,
हम आज ये स्पष्ट मैच्योरिटी नहीं, अगर किसी के फोटो को देखकर एक प्रश्न हमारे जेहन में जरूर है कि आप ही के माध्यम से मैं उनसे पूछना चाहूँगी कि आखिर मेरी गलती कहाँ है।
प्रदेश नेतृत्व में मैच्योरिटी नहीं है, परिपक्वता नहीं है।
हमारे नेता आए थे तो हम वहाँ पर गए तो कोई अपराध तो मैंने नहीं किया। अगर इस गलती के कारण इस तरह की कार्रवाई हुई है तो इसका मतलब कि पार्टी को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। या किसी नेता के बड़ा फोटो देने पर अगर इस तरह से एक, और हमने पहले ही कहा कि अकेली मैं महिला प्रवक्ता हूँ इस पार्टी की थी, अब तो नहीं है, प्रवक्ता थी, और इन सब चीज़ों पर अगर आप प्रवक्ता को हटा रहे हैं और जो जिस पार्टी के नेता महिलाओं के आगे बढ़ने की वकालत करते हैं हमेशा, तो उस पार्टी के एक महिला प्रवक्ता को आप हटा रहे हैं, तो आप इसका मतलब यही हुआ कि महिलाएं इससे डीमोटिवेट होंगी।
ये बोर्ड के अध्यक्ष है मैम, उनकी हैसियत नहीं है कि उनकी तस्वीर पोस्टर पर हो।
नहीं, बिल्कुल हैसियत है और हमारे कई पोस्टर पर भी रहती है, इस बार नहीं थी, तो इसमें क्या दिक्कत है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। जितना बड़ा ये सवाल है बिहार के राजनीतिक गलियारों में, जितना बड़ा ये सवाल टहल रहा है कि आखिर 10 मार्च के बाद बिहार की राजनीति में क्या होगा, बिहार की सियासत में क्या कोई खेला होगा, उतना ही बड़ा सवाल बनता जा रहा है ये सवाल कि, कि JDU में क्या होगा और JDU में क्या चल रहा है। एक फरमान आया है और एक फैसला आया है। फरमान यह कि कुछ नेताओं की लिस्ट जारी की गई है और उस लिस्ट के जरिए ये बताया गया है कि ये JDU की तरफ से ये लिस्ट जारी की गई है और ये चार पांच नेता हैं, उनकी तरफ से अगर कोई निर्देश जारी किया जाता है तो JDU के कार्यकर्ता पदाधिकारी उसको मानेंगे। बाकी मुख्यालय के मुख्यालय के नाम से कोई आदेश या निर्देश जारी होता है उसको नहीं मान माना जाए। एक हैरान करने वाला फैसला भी आया। फैसला ये कि सुहेली मेहता पार्टी की कद्दावर महिला चेहरा और पार्टी की मुखर प्रवक्ता, जिनको आप अक्सर टीवी चैनलों पर पार्टी का पक्ष रखते हुए देखते रहे हैं।
लोग पार्टी में रहते हैं और पार्टी का आदेश जो है वो सर आंखों पर रहता है। लेकिन ये सवाल मेरे भी जहन में है कि जो ये कार्रवाई की गई हम पर, तो उसका कारण हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर कौन ऐसी बात हो गई थी किस तरह, क्योंकि हम तो प्रवक्ता हैं, पार्टी की बातों को मीडिया के सामने रखते हैं, न्यूज़पेपर में रखते हैं, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सभी जगह। तो हम हमारे जहन में भी एक प्रश्न है कि आखिर कहाँ पर हमारी चूक हुई है, कौन सा ऐसा कारण है जिसके कारण कि इस तरह की कार्रवाई हम पर की गई है। क्योंकि पार्टी में जब से मैंने ज्वाइन किया है तभी से मैं स्पोक्स पर्सन हूँ यहाँ पर प्रोफेसर हूँ, इसलिए हो सकता है कि पार्टी ने हमें ये ज़िम्मेदारी दी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा फील्ड वर्क नहीं कर सकती हूँ, इसलिए प्रवक्ता पद को हमने हमेशा उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की, पार्टी के पक्ष में, अपने नेता के पक्ष में, और अपनी पार्टी की नीतियों को, नेता की नीयत को, सभी चीज़ों को बहुत ही पॉजिटिव तरीके से मीडिया के सामने रखा है। इसलिए हमारे मन में ये इस सवाल निश्चित रूप से उठ रहा है कि ऐसा क्या हुआ कि ये कार्रवाई मेरे पे हुई। कुमार जी पूरे देश में ही एक ऐसे सिर्फ यही नेता हैं जो महिलाओं को घूंघट से निकाल कर और घर के दरवाजे से बाहर लाकर और इतने सभी महिलाओं को मुखर, सिर्फ हम लोग नहीं गर्व महसूस करते हैं, हर महिलाएं गर्व महसूस करती हैं। जो पार्टी से जुड़ी हुई हैं वो भी डायरेक्ट कार्यकर्ता है, जो इनडायरेक्ट हैं वो भी बड़े गर्व से कहती हैं कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी हैं, क्योंकि 50% महिलाओं का जो आरक्षण है राजनीति में प्रवेश करने के लिए पंचायत लेवल पर, नगर निकाय में, उससे काफ़ी महिलाएं प्रभावित हुई हैं और वो काफ़ी सशक्त हुई हैं। चाहे आप उनको अपने पैरों पर खड़े होने में, उद्योग औद्योगिकरण में, किसी चीज़ में देख लीजिए, वो बहुत आगे निकली हैं। बेटियां स्कूल जा रही हैं, उच्च शिक्षा ग्रहण कर रही हैं।
नहीं, सवाल यह है कि उमेश कुशवाहा जी ने पत्र जारी किया, बातचीत हुई।
तो इन बातों को हमने बहुत, इसलिए मैंने मुखर तरीके से और इसलिए मैं बहुत कॉन्फिडेंट महसूस करती हूँ कि कोई ऐसा कारण नहीं है जिसमें कि हमको अपने नेता के लिए कहने में हमको कहीं भी कोई गुरेज लगता हो, इसलिए मैं बहुत मुखर होकर मीडिया के सामने आती हूँ। अब रही आपके प्रदेश अध्यक्ष जी से बात करने की बात, तो उन्होंने आदेश जारी किया है, मैं आदर्श उस आदेश का पालन करूँगी, इसमें कहीं भी किसी भी तरह का संशय और ये का बात नहीं। लेकिन एक प्रश्न हमारे जेहन में ज़रूर है कि आप ही के माध्यम से मैं उनसे पूछना चाहूँगी कि आखिर मेरी गलती कहाँ है, क्योंकि हमको मुख्यमंत्री जी के ही साथ राजनीति करनी है। अगर राजनीति करूँगी तो आदरणीय नीतीश कुमार जी के साथ, क्योंकि उनकी नीतियाँ जो हैं समाज सुधार के लिए जो हैं, शराबबंदी हुई, दहेज प्रथा, बाल विवाह, जिससे प्रभावित होकर मैं इस पार्टी को ज्वाइन की थी, और उनका भी लगातार समाज सुधार के तरफ इस तरह के जो अभियान है वो चल रहे हैं, तो हमें राजनीति तो इन्हीं के साथ करनी है।
तो चलिए इस, इस
तो निश्चित रूप से हम ये जानना चाहेंगे कि मेरी कमियां कहाँ पर है, ताकि मैं उन कमियों को सुधार लूँ।
तो इस इस इंटरव्यू में जो पर्दादारी है उसको ख़त्म करते हैं। अब सीधा और सपाट सवाल पूछते हैं आपसे। JDU के बारे में ये कहा जाता है जनता दल यूनाइटेड जनता दल डिवाइडेड बनने की राह पर है, सब कुछ ठीक नहीं है JDU में, और बावजूद इसके कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ये सफाई दें कि नहीं सब कुछ ठीक है और किसी को लगता है कि हमारे यहाँ कुछ गड़बड़ है तो उनकी गलतफहमी हो सकती है। दो गुटों में पार्टी बटी हुई नजर आती है, इसके संकेत मिलते हैं, कयास लगते हैं, एक गुट आरसीपी सिंह का, एक गुट ललन सिंह का, और कहा जाता है कि चर्चाएं होती हैं सोशल मीडिया पर, या आज जिस तरह की खबरें आई उस पर हमने कई लोगों से बात की। लोग कहते हैं आप आरसीपी गुट की थी, आरसीपी गुट को निपटाने की एक थोड़ी थ्योरी परोसी जाती है सोशल मीडिया पर कि आरसीपी गुट के जो नेता हैं उनको निपटाने की कोशिश लगातार चल रही है। आ, पार्टी में अगर दो गुट है, दो बड़े नेताओं के बीच टकराव है, उसमें क्या पार्टी पिस रही है और उसी का शिकार आपको होना पड़ा? बड़ा स्पष्ट और बहुत ईमानदारी के साथ जवाब चाहेंगे।
नहीं, देखिए देखिए, मैं इन चर्चा से कोई इत्तेफाक नहीं रखती हूँ, इसलिए नहीं रखती हूँ कि सही में जनता दल यूनाइटेड यूनाइटेड है।
जी।
अब रही बात तो जो भी लीडर हैं उनकी आस्था सीधा नीतीश कुमार जी में है और कौन सी ऐसी पार्टी नहीं है। वैसे तो किसी तरह का उस तरह का नहीं है, एक आध बयान कहीं से कुछ आ गया है जिसके कारण मीडिया में कंफ्यूजन हुआ है, कार्यकर्ताओं में कोई कंफ्यूजन नहीं है, कुछ कंफ्यूजन हुआ है जिसके कारण इस तरह की बात है जो कि आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने इस शंका, इस संशय को उन्होंने अपने वक्तव्य से दूर किया है।
जी।
अब दूसरी बात यह है कि कौन सी ऐसी पार्टी है, कोई भी आप क्षेत्रीय पार्टी देख लीजिए, राष्ट्रीय पार्टी देख लीजिए, कि जिसमें कि चार पांच शीर्षस्थ नेता नहीं होते हैं। हमारी पार्टी में भी है, निश्चित रूप से एक नेता के कुछ फॉलोअर होते हैं, दूसरे नेता के कुछ फॉलोअर होते हैं, फिर तीसरे, लेकिन अंतिम में सबों की आस्था जो है, जो शीर्ष में है एक नेता, उन पर होती है। उसी तरह हमारी पार्टी में भी बड़े-बड़े नेता हैं, कुछ लोगों को उनसे जान पहचान ज़्यादा है, कुछ लोगों को उनसे, ये तो घरों में भी होता है, ये तो पार्टी की बात तो दूसरी है, घर में भी होता है, पड़ोस पास पड़ोस में भी होता है।
लेकिन यहाँ उसकी कीमत चुकानी पड़ रही है ना लोगों को।
अब देखिए, कीमत चुकानी पड़ रही है कि नहीं, ये तो देखिए प्रश्न आपको जिनके सिग्नेचर से निकलता है उनसे आपको करना पड़ेगा। हम लोग तो देखिए पार्टी के कार्यकर्ता हैं, पार्टी जो आदेश देती है उसका हम पालन करते हैं।
तो आपने वह महसूस नहीं करती कि इसकी कीमत चुकानी पड़ रही है किसी खास नेता के करीबी या किसी खास नेता के गुट में होने की वजह से?
नहीं, हम तो ये नहीं महसूस करते हैं कि किसी के हम खास करीबी हैं और किसी से हम ज़्यादा दूरी बना के रखे हैं। जिन माननीय नेता की बात आप कर रहे हैं, आदरणीय ललन बाबू हैं, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, आदरणीय हैं, हम हमेशा उनकी इज्जत किए हैं। आदरणीय आरसीपी सर हैं, वो संगठन को उन्होंने जब हम हम पार्टी में आए थे तो उस समय उन्होंने ही हमें रिकॉग्नाइज सबसे ज़्यादा किया, रिकॉग्नाइज किया, उनसे मैंने राजनीति सीखा, उन्होंने मंच दिया कि अपनी बातों को बड़ी मुखरता से, अपने नेता की बातों को, नेता की नीतियों को जनता के सामने रख सकूं, तो उन्होंने किया। उन्हों उनके निर्देश से हमने राजनीति में आज इस मकाम पर जो है, ठीक है, हम पहले भी, इसके पहले भी हम भारतीय जनता पार्टी में थे, उस समय भी हम प्रवक्ता ही थे वहाँ पर, लेकिन इस पार्टी में आए तो संगठन कैसे चलाया जाता है, जड़ से कैसे काम किया जाता है, पंचायत लेवल पर, बूथ लेवल पर कैसे जुड़ा जाता है, ये हमें आदरणीय आरसीपी सर ने सिखाया निश्चित रूप से। आज राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे ललन बाबू हैं तो हम उनके निर्देशों का पालन करते हैं और आज उसी के अनुसार आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने जो आदेश दिया है उसका हम पालन करेंगे। लेकिन सवाल तो फिर भी है अभिषेक जी कि आखिर हमारी क्या कमी है, कौन सी कमियाँ हैं जिसके कारण हम पर ये कार्रवाई हुई है? क्योंकि हम नहीं समझते हैं कि हम जो एक ये जनता दल यूनाइटेड के हम एक सच्चे सिपाही हैं, हम कभी भी अपने आप को और हम अपने को गर्व महसूस करते हैं कि हमारे आदरणीय नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी हैं और हम एक सच्चे सिपाही के तरह उनके कदम में कदम मिलाकर काम करते हैं और कभी भी मैंने मीडिया के सामने अपने पार्टी को झुकने नहीं दिया है या उसकी गरिमा को किसी भी तरह का ठेस पहुंचाया है।
आप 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 कह रही हैं कि कारण नहीं बताया गया है, कारण जानना चाहती हैं आप। कई वेबसाइट्स पर, कुछ चैनलों पर मैं ये देख रहा था, कारण बताया गया है। मैं एक किस वेबसाइट्स के हवाले से, मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से ये बता रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
चूँकि आप आरसीपी सिंह सर ने एक भोज आयोजित किया था, आप उसमें चली गई, इसीलिए
बिल्कुल। तो तो आरसीपी सर को पार्टी से हटाया तो नहीं गया है या उन्होंने रिजाइन तो नहीं किया है, वो इकलौते कैबिनेट मिनिस्टर हैं जो केंद्र में हैं। तो ये तो गर्व होना चाहिए पार्टी को कि वो अकेले नेता हैं जो सुशोभित कर रहे हैं, देश में अपने बिहार का नाम, पार्टी का नाम रोशन कर रहे हैं। और अगर वो यहाँ पर आते हैं, उन्होंने उन्होंने ही हमें इतना चीज़ सिखाया है। निश्चित रूप से वो अधि आईएएस अधिकारी हैं, निश्चित रूप से उनकी, उनका जो इंटेलिजेंस है उसका हमको फ़ायदा मिलता है। निश्चित रूप से हर कार्यकर्ता को सोचने का जो उनका तरीका है उससे हम लोग सबको फ़ायदा मिलता है। तो स्वाभाविक है उनको फॉलो करेंगे, जिनसे भी जो कुछ भी सीखने का मौका मिलता है उसको हम फॉलो करते हैं। ये हमारा अपना सोचना होता है, हम न किसी को छोटा समझते हैं न बड़ा समझते हैं। तो हमको उनसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला है। हमारे नेता आए थे तो हम वहाँ पर गए तो कोई अपराध तो मैंने नहीं किया। अगर इस गलती के कारण इस तरह की कार्रवाई हुई है तो इसका मतलब कि पार्टी को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। अगर ये कारण है तो इसका मतलब कि पार्टी के सच्चे सिपाही इस तरह के लोग नहीं हो सकते हैं।
बिना लाग लपेट के आप बात कर रही हैं, बहुत ईमानदारी से एक और सवाल का जवाब दीजिए। क्या कभी आपने महसूस किया कम से कम हाल के दिनों में कि एक खास एक पर एक तरह का परसेप्शन है कि सामने वाला जो व्यक्ति है वो किसी खास गुट का है, सामने वाला व्यक्ति है किसी खास गुट का है, और अगर कई नेताओं को, एक डॉक्टर अमरदीप पार्टी के IT cell के अध्यक्ष थे, उन उन्होंने इस्तीफा दिया, उसको लेकर भी तमाम तरह की चर्चा हुई, तो आपने कभी महसूस किया कि जो कुछ भी चल रहा है वो बहुत दूर नहीं है उन कयासों से। अगर कहा जा रहा है कि सब कुछ ठीक तो नहीं है ना।
देखिए, राजनीति है तो हर चीज़ को राजनीतिक दृष्टिकोण से देखा जाएगा और चर्चाएँ तो होंगी, कुछ भी होगा तो उसमें उसी तरह की चर्चा होगी। लेकिन मैंने पहले ही कहा कि हर पार्टी में कुछ बड़े नेता होते हैं जिनके फॉलोअर अलग अलग होते हैं।
आरसीपी सिंह बड़े नेता हैं,
बड़े नेता तो हैं ही, ललन बाबू बड़े नेता हैं, हमारी पार्टी के ये लोग गिने चुने नेता हैं, उपेंद्र कुशवाहा जी बड़े नेता हैं, आदरणीय विजय चौधरी जी बड़े नेता हैं।
उपेंद्र कुशवाहा बड़े नेता हैं। आपकी आपकी तरफ से या आपकी आपके समर्थकों की तरफ से पोस्टर लगाया जाता है, उपेंद्र कुशवाहा की तस्वीर नहीं होती। और ये तर्क भी बेमानी है कि गलती से छूट गया होगा, इसलिए कि कई कई पोस्टरों में उपेंद्र कुशवाहा की तस्वीर नहीं थी।
नहीं नहीं नहीं, ये सब ये सब ऐसा कोई ये नहीं है। हर पोस्टर में हमने जो पोस्टर लगाया था, अगर पोस्टर पर ये सब होने लगे तो आप समझ सकते हैं कि राजनीति किस स्तर पर पहुंचेगा, इस चीज़ को तो समझना पड़ेगा।
आपके पोस्टर में उपेंद्र कुशवाहा नहीं थे, पार्टी के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं
मैं एक मैं एक पार्टी की सच्ची सिपाही हूँ, समाजवादी की बेटी हूँ, राजनीति मेरे खून में है, जिन में है, और मैं राजनीति को बहुत करीब से देखती हूँ, समझती हूँ।
जी।
ये प्रोटोकॉल राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष का फोटो उस पर है। अब रही आदरणीय आरसीपी सर का, तो उनका एक तो वो केंद्र में मंत्री हैं, आदरणीय नीतीश कुमार जी का जन्मदिन, तो ये भी सफाई हम आपको दे दे रहे हैं कि आदरणीय नीतीश कुमार जी का जन्मदिन था, बिल्कुल निश्चित रूप से उनका सबसे बड़ा फोटो होगा, हमारे नेता हैं वो। राष्ट्रीय अध्यक्ष साहब और प्रदेश अध्यक्ष साहब का भी फोटो उसमें है।
उपेंद्र कुशवाहा आपकी पार्टी के राष्ट्रीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं मैम, उनकी हैसियत नहीं है कि उनकी तस्वीर पोस्टर पर हो।
और आदर नहीं, बिल्कुल हैसियत है और हमारे कई पोस्टर पर भी रहती है, इस बार नहीं थी, तो इसमें क्या दिक्कत है? पोस्टर रहने और न रहने से उपेंद्र कुशवाहा जी का वैल्यू कम गया क्या? ऐसा नहीं है।
गलती से नहीं थी या उस लायक नहीं समझा गया?
नहीं नहीं, हम वैसा हम नहीं कह सकते हैं कि उस लायक समझा नहीं गया या हमारी गलती थी, हम ये भी नहीं, हमको राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष का लगाना था और चूंकि आरसीपी सर के द्वारा ये प्रस्तावित कार्यक्रम था जन्मदिन मनाना, और ये पिछले बार पिछले साल हम लोगों महिला JDU के लोग मिलकर बड़े ही धूमधाम से कार्यालय में हम लोगों ने मनाया था अपने नेता का जन्मदिन। और अगर अपने नेता के जन्मदिन को मनाना, चाहे जिसने भी हमें कहा, आरसीपी सर के द्वारा प्रस्तावित हो या एक महासचिव के द्वारा प्रस्तावित हो या एक पंचायत स्तर के जो अध्यक्ष हैं उनका प्रस्तावित हो, कौन कार्यकर्ता नहीं चाहेगा कि अपने नेता का हम जन्मदिन मनाएं। अब अगर जन्मदिन मनाने पर या किसी नेता के बड़ा फोटो देने पर अगर इस तरह से एक, और हमने पहले ही कहा कि अकेली मैं महिला प्रवक्ता हूँ इस पार्टी की थी, अब तो नहीं है, प्रवक्ता थी, और इन सब चीज़ों पर अगर आप प्रवक्ता को हटा रहे हैं और जो जिस पार्टी के नेता महिलाओं के आगे बढ़ने की वकालत करते हैं हमेशा, तो उस पार्टी के एक महिला प्रवक्ता को आप हटा रहे हैं, तो आप इसका मतलब यही हुआ कि महिलाएं इससे डीमोटिवेट होंगी, क्योंकि महिलाएं जब हम क्षेत्र में जाते हैं, कहीं भी फील्ड में, कोई पंचायत में गए, ब्लॉक में गए, महिलाएं घेरती हैं, कहती हैं कि दीदी आपकी बात को सुनकर गर्व होता है और हम लोग को भी मन करता है कि हम भाषण दें। तो आप समझिए कि आज इस तरह की कार्रवाई से जो कि किसी तरह की गलती हमसे नहीं हुई, हम इन सब चीज़ों को कोई गलती नहीं मानते हैं। अगर इन गलतियों को है तो इसका मतलब कि मैच्योरिटी नहीं है इस पॉलिटिक्स में, चाहे जिसने भी किया हो, जिसके भी दिमाग नहीं, हाँ नहीं ठीक है, हाँ ठीक है, तो ये मैच्योरिटी नहीं है।
प्रदेश नेतृत्व ने किया है, जिसने भी किया है, क्यों कह रही हैं? प्रदेश नेतृत्व ने फैसला लिया है,
हम आज ये स्पष्ट मैच्योरिटी नहीं, अगर किसी के फोटो को देखकर कि किसी का, लेकिन हमें नहीं लगता है कि अब हमें कारण नहीं मालूम है, हमने पहले ही कहा, आप ही ने इस बात को छेड़ा तो इसलिए मैंने कहा।
प्रदेश नेतृत्व में मैच्योरिटी नहीं है, परिपक्वता नहीं है।
तो ऐसी, और मुख्यमंत्री के जन्मदिन को हम कहीं भी मनाएंगे, हम अपने घर में चार आदमी के साथ बैठ के मनाएंगे, तो ये क्या पार्टी आम जनता मनाई है, कोई कार्यकर्ता थोड़ी सिर्फ मनाया है, आम जनता मुख्यमंत्री जी का जन्मदिन मनाई है, तो उसमें क्या दिक्कत है?
दुखी हैं इस फैसले से, इस फैसले से दुखी हैं।
नहीं, बिल्कुल राजनीति में किसी पद से हटने से दुखी क्यों होगा, लेकिन एक सवाल तो जरूर है हमारे मन में कि आखिर क्यों महिलाएं, देखिए राजनीति के लिए आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने राजनीति में महिलाओं को मोटिवेट किया है, पचास प्रतिशत, हम बार बार यही कह रहे हैं, लेकिन महिलाएं डिमोटिवेट होंगी इस फैसले से।
अब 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 इसके बाद बात अब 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 इसके बाद बात मुख्यमंत्री जी से होगी, बात आरसीपी सिंह जी से होगी, बात ललन सिंह जी से होगी, किससे होगी, किस प्लेटफॉर्म पर अपनी बात रखेंगे?
नहीं, वो तो अब देखिए, वो तो परिस्थिति बताएगा कि किन से बात होंगी। निश्चित रूप से हम, हमारे सब गार्जियन हैं, कभी चर्चा होगी तो उसमें होगी। ऐसी आज आपने पूछा तो इतना, अब चूँकि मेरे मन में जो भी बात थी, चूँकि हमारे पास लेटर आया इस तरह का, तो हमने आपको इतनी बात कही एक सवाल के साथ कि हो सकता है आप ही से कुछ जवाब मिल जाए इस पर।
एक एक दो सवाल बहुत जल्दी जल्दी और मैम, लगता है कि जिस तरह का परसेप्शन है, ठीक है आप स्वीकार पूरी तरह से नहीं कर रही हैं कि JDU में सब कुछ ठीक नहीं है,
नहीं, ठीक है सब कुछ।
ठीक है, लेकिन लेकिन जिस तरह का टकराव सामने आता रहा, आरसीपी सिंह जी के सर ठिकरा फोड़ा गया कि यूपी चुनाव की मैं बात कर रहा हूं कि वो बीजेपी से बात कर रहे हैं, अंतिम अंतिम तक कोई निर्णय नहीं हो पाया, अब JDU चुनाव लड़ रही है।
राजनीति में देखिए थोड़ा इधर उधर
लगता है कि अगर परसेप्शन ये न होता कि JDU में सब कुछ ठीक नहीं है और वाकई एकजुटता के साथ JDU चुनाव लड़ती तो बेहतर परिणाम की उम्मीद होती। हालांकि परिणाम अभी आया नहीं है, लेकिन जिस परिणाम की अपेक्षा JDU को है इस माहौल में, उससे ज़्यादा बेहतर परिणाम आते अगर ये मैसेज दिया जाता या पार्टी मैसेज देने में कामयाब रहती, इस परसेप्शन को खारिज करने में कामयाब रहती कि नहीं सब कुछ ठीक है और आरसीपी सिंह, ललन सिंह एक मंच पर होते और नज़र आते तो रिजल्ट शायद कुछ और होता।
देखिए, सबसे पहले तो हम बिहार राज्य की राजनीति करते हैं, इसलिए हम हमको बहुत दूसरे राज्यों से बहुत ज़्यादा मतलब हमें नहीं लगता है कि हमें रखना चाहिए। लेकिन दोनों हमारे आदरणीय अभिभावक हैं, आरसीपी सर भी और ललन बाबू भी। दोनों आदरणीय नेता हैं, बड़े नेता हैं, हमारे अभिभावक हैं। इन दोनों में क्या बात हुई, किस तरह की बात हुई, क्योंकि ये यूपी चुनाव की बात है तो इस पर हम बहुत टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे और हमें नहीं लगता है कि कुछ इस तरह की बात है। देखिए, यही दोनों नेता शुरू से पार्टी को नीचे से उठाकर और ऊपर तक लाए हैं। हो सकता है कि अपना क्या हुआ नहीं हुआ इससे हम बहुत बहुत ज़्यादा इत्तेफाक भी नहीं रखते हैं, लेकिन हम लोग कोशिश करते हैं कि ये दोनों दोनों लोग हमारे नेता हैं और जो कह रहे हैं उसका हम लोग पालन करें। हम लोग छोटे कार्यकर्ता हैं, काम करते हैं, उनके निर्देशों के अनुसार काम करते हैं।
चलिए एक एक आखिरी सवाल है, जवाब क्या होगा मुझे इसकी उम्मीद है, लेकिन फिर भी मैं आपसे पूछ लेता हूँ। आरसीपी सिंह जी के घर के बाहर जितने पोस्टर लगे थे, आप कहेंगे मैं पोस्टर दिखा दूंगा, है हमारे मोबाइल में, जितने पोस्टर लगे थे उनमें से सिर्फ आपके पोस्टर का मामला नहीं है, उनमें से किसी एक पोस्टर में भी, JDU दफ्तर के बाहर जो पोस्टर लगा था उनमें उपेंद्र कुशवाहा की तस्वीर थी, लेकिन आरसीपी सिंह जी के घर के बाहर जो पोस्टर लगे थे उनमें से एक पोस्टर में भी उपेंद्र कुशवाहा की तस्वीर नहीं थी।
हाँ हाँ। हम्म।
सवाल यह है कि उपेंद्र कुशवाहा भले ही JDU के संसदीय, राष्ट्रीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं, लेकिन JDU के क्या बहुतेरे नेता नेताओं में उनकी स्वीकार्यता नहीं बन पाई है? बहुत माने JDU का जो एक गुट है वो उनको स्वीकार नहीं कर पाया है।
नहीं नहीं, देखिए ऐसी कोई बात नहीं है। इस तरह इस फोटो से नहीं आंकना चाहिए कि किसकी फोटो थी और किसकी नहीं थी। धीरे धीरे हो सकता है कि कार्यकर्ताओं को, हम लोग को भी समझ में आए, तो इस तरह का हमें नहीं लगता है कि उस तरह की कुछ भावना और फोटो में किसी को ज़बरदस्ती नहीं किया जा सकता। आप किसी के मन में नहीं उतर सकते हैं। मेन जो पद होता है राष्ट्रीय अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष और जो हमारे मुख्य नेता हैं उनका जो संगठन से जुड़े हुए होते हैं।
तो आप आप ये कह रही हैं कि
और और एक मिनट, संसदीय दल संगठन की चीज़ नहीं है। आदरणीय उमेश कुशवाहा जी भी इस बात को बोले थे, आपको याद होगा 16 दिसंबर को जो आए थे आरसीपी सर, तो उस समय उन्होंने भी अपने पोस्टर पर नहीं लगाया था। आज भी उनके पोस्टर पर नहीं रहता है। उनसे तो जरूर बड़े नेता हैं वो, लेकिन उनके पोस्टर पर नहीं रहता है। तो अब रही पार्टी को फॉलो करने की बात, तो प्रदेश अध्यक्ष को लोग फॉलो करता है, तो वही नहीं लगाते हैं तो दूसरा कार्यकर्ता क्यों लगाएगा?
उपेंद्र कुशवाहा आरसीपी सिंह की तस्वीर नहीं लगाते हैं,
नहीं, उपेंद्र कुशवाहा जी की तस्वीर नहीं लगाए थे, उस समय भी नहीं लगाए थे।
उमेश कुशवाहा।
तो आपको याद होगा, पूछा गया तो वो बोले कि वो संगठन में नहीं है।
तो आप ये कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि वक्त के साथ उपेंद्र कुशवाहा कार्यकर्ताओं के दिलों में दिलों में उतरने लगेंगे तो फिर
ठीक है, तो हमारे निश्चित रूप से, निश्चित रूप से सुलभ स्वभाव के हैं, सहज स्वभाव के हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हमको किसी भी नेता से, हमें देखिए पार्टी में काम करना है, वो भी आदरणीय नीतीश कुमार जी के आदर्श पे चलते हैं, सब लोग उन्हीं के आदर्श पर चलते हैं, सब मिला के बात एक ही जगह आती है।
ठीक है, तो सुहेली मेहता जी से हम बात कर रहे हैं, कर रहे थे और लंबी बातचीत हुई, लंबा इंटरव्यू हुआ। दुख, दुखी इन्होंने कहा कि दुखी नहीं है, आ, लेकिन ज़रूर थोड़ी नाराज़ हैं। हालांकि नीतीश कुमार में आस्था है, जाहिर तौर पर रहेगी, लंबे वक्त से पार्टी में हैं और जिस चीर परिचित अंदाज में अपने शब्दों को, अपनी बातों को रखती हैं, उसी चीर परिचित अंदाज में आज भी अपने बात को रखा है। उपेंद्र कुशवाहा ले, को लेकर एक बड़ी बात, उपेंद्र कुशवाहा कार्यकर्ताओं के दिल में उतरने लगेंगे, पोस्टरों पर उनकी तस्वीर होगी और कारण नहीं बताया पार्टी ने किस वजह से पद से मुक्त किया गया, प्रवक्ता पद से हटाया गया।